जालोर जिले के साइला पुलिस ने नशे में गाड़े चलाने पर रोडवेज बस ड्राइवर को गिरफतार कर लिया फालना डिपो का ये ड्राइवर नशे की अवस्था में जालोर होते वे साइला जा रहा था जहां साफडा गाउं में बस बेकाबू होने लगी तो यात्रियों में कोहराम मच गया गाड़ी एसंतुलित होते देखकर यात्रियों ने गाड़ी रुखवा ली और उसके बाद कर्णेक्टर बस को चला कर साइला तक लेकर आया जहां यात्रियों के सूचना पर पुलिस ने ड्राइवर को मेडिकल करवाया और मेडिकल में ड्राइवर के नशे में होने के पुष्टी होने पर साहला पुलिस ने ड्राइवर को हिरासत में ले लिया और साथी रोडवेस बस को अपने कबजे में ले लिया और इस पूरे माम ताजा खबरों की नोटिफिकेशन